कहते हैं ना कि जब भी किसी husband wife में झगड़ा होता है और दोनों सेपरेट होते हैं तो इसका बुरा असर उनके बच्चों पर होता है। वेल sania mirza और shoaib malik की ज़िंदगी में भी ऐसा ही हुआ है। sania mirza और शोएब ने तलाक ले लिया, शोएब ने तीसरी शादी कर ली और वो मूव ऑन तो हो गए, लेकिन अब इसका बुरा असर उनके बेटे पर पड़ रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक सानिया का बेटा रहता तो सानिया के साथ ही है दुबई में, लेकिन अब उनके बेटे को School में काफ़ी बुली किया जा रहा है। पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक izhaan जो पाँच साल का है, उसे इस सेपरेशन का दर्द झेलना पड़ रहा है। izhaan को School में बुली किया जा रहा है क्योंकि सानिया और शोएब दोनों पब्लिक फिगर्स हैं और दोनों के सेपरेशन की खबरें सभी तरफ मीडिया में थी और सभी लोगों को ये बात पता है। यही कारण है कि izhaan को School में भी बहुत कुछ झेलना पड़ रहा है। बात यहाँ तक पहुँच गई कि sania mirza को izhaan को School से बीच में ही लाना पड़ा और अब sania mirza izhaan को School भेज नहीं रही है। उन्होंने izhaan को कुछ दिनों के लिए School से छुट्टी दिलवा दी है और वो दुबई से हैदराबाद आ गई है। रिपोर्ट के मुताबिक izhaan को उसके पिता की तीसरी शादी पर काफ़ी बुली किया गया, जिसके चलते izhaan School तक जाने को तैयार नहीं था, तो सानिया को मजबूरी में izhaan को School से छुट्टियां ही दिलवानी पड़ी। इधर बात करें shoaib malik की, तो वो अपनी तीसरी शादी से बहुत खुश है, उन्हें किसी तरह का रिग्रेट नहीं है। उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया जिसमें उन्होंने कहा कि उन्होंने वो किया जो उनका दिल चाहता था, जो दुनिया उनसे करवाना चाहती है या जो दुनिया सोचती है उन्हें करना चाहिए, वैसा वो नहीं करना चाहते हैं, वो वही करेंगे जो उनका दिल चाहेगा।